पिछले पाठों में हमने देखा कि दो चरों वाले समीकरणों के हल संख्याओं के युग्म होते हैं और ऐसे हल अनंत होते हैं। दो समीकरणों के निकाय के हल में यदि x तथा y का मान एक एक ही निकलता है तो हम कहते हैं समीकरणों के निकाय का एक ही हल है। यदि समीकरणों के निकाय इस तरह का है और इसका हल निकालते हुए हमें शून्य बराबर शून्य प्राप्त हो जाता है तो हम कहते हैं समीकरणों के निकाय के अनंत हल हैं। यदि एक ऐसे समीकरणों के निकाय को हम हल करते हैं और हल करते हुए हमें समता प्राप्त होती है शून्य बराबर कोई और संख्या तो हम कहते हैं समीकरणों के निकाय का कोई हल संभव नहीं।
लेकिन पिछले पाठ में आपने बताया था कि एक विधि द्वारा हम समीकरणों के निकाय को बिना हल किए जांच कर ही आसानी से पता कर सकते हैं कि उस निकाय का कोई हल है अथवा नहीं, और यदि हल है तब एक है अथवा असंख्य।
हाँ, आज हम इस पाठ में सीखेंगे कि जांच विधि द्वारा किस तरह से हम बता सकते हैं कि समीकरणों के निकाय का कोई हल संभव है या नहीं। उसके लिए समीकरणों के निकाय को हम व्यापक रूप में इस तरह से लिख सकते हैं। ए एक एक्स जमा बी एक वाई बराबर सी एक तथा ए दो एक्स जमा बी दो वाई बराबर सी दो। इसे हम पहला समीकरण मानते हैं और इसे दूसरा। पहले समीकरण के दोनों पक्षों को हम बी दो से गुणा करेंगे और दूसरे समीकरण के दोनों पक्षों को हम बी एक से, यानी हम y के गुणांक बराबर करना चाहते हैं। पहला समीकरण बनता है ए एक बी दो एक्स जमा बी एक बी दो वाई बराबर बी दो सी एक और दूसरा समीकरण जिसे कि हम बी एक से गुणा करते हैं, हमें प्राप्त होता है ए दो बी एक एक्स जमा बी एक बी दो वाई बराबर बी एक सी दो।
इसे हम तीसरा समीकरण मानते हैं और इसे चौथा। अब तीसरे समीकरण से चौथे समीकरण को घटाते हैं, इससे y के गुणांक शून्य हो जाएँगे और हमें प्राप्त होगा ए एक बी दो घटा ए दो बी एक गुणा x बराबर बी दो सी एक घटा बी एक सी दो। यदि ए एक बी दो घटा ए दो बी एक शून्य के बराबर नहीं है तो हम दोनों पक्षों को इससे भाग देते हैं और हमें प्राप्त होता है x बराबर बी दो सी एक घटा बी एक सी दो बटा ए एक बी दो घटा ए दो बी एक। अब x के इस मान को हम किसी भी समीकरण में रख करके y का मान ज्ञात कर सकते हैं, या फिर जिस विधि से हमने x का मान ज्ञात किया था उसी विधि को प्रयोग में ला करके हम y का मान भी ज्ञात कर सकते हैं और इस स्थिति में वो ज़्यादा आसान होगा। इस तरह से हम पहले समीकरण को अगर a2 से गुणा करते हैं, हमें प्राप्त होता है a1 a2x जमा a2 b1y बराबर a2 c1। इसे हम पांचवा समीकरण मानते हैं। दूसरे समीकरण को हम a1 से गुणा करेंगे, दोनों पक्षों को हमें मिलेगा a1 a2x जमा a1 b2y बराबर a1 c2 और इसे हम पांचवा छठा समीकरण मानते हैं। अब हम छठे समीकरण से पाँचवें समीकरण को घटाते हैं, इससे x के गुणांक शून्य हो जाएँगे और हमें प्राप्त होगा a1 b2 घटा a2 b1 Y बराबर ए एक सी दो घटा ए दो सी एक। यदि ए एक बी दो घटा ए दो बी एक शून्य के बराबर नहीं है तो हम दोनों पक्षों को इससे भाग दे सकते हैं और हमें प्राप्त होता है y का मान। Y बराबर ए एक सी दो घटा ए दो सी एक बटा ए एक बी दो घटा ए दो बी एक।
अरे वाह! ये तो x तथा y के मान ज्ञात करने के लिए सूत्र ही प्राप्त हो गए। परंतु आप तो समीकरणों के निकाय का हल है या नहीं, इसकी जाँच विधि बताने जा रहे थे।
हाँ, हम यहीं से इस जाँच विधि को भी सीखेंगे। पहले हम x तथा y के मान में हर को देखते हैं। इन दोनों में ही हर है a एक बी दो घटा ए दो बी एक। यदि ये हर शून्य के बराबर हो जाता है, यानी यदि ए एक बी दो ए दो बी एक के बराबर हो जाए, अर्थात यदि ए एक बटा ए दो बराबर बी एक बटा बी दो हो जाए तो हम x तथा y के मानों के हरों को देखते हैं। क्योंकि हर शून्य है तो समीकरणों के निकाय का हल भी संभव नहीं। समीकरणों का ऐसा निकाय जिसमें कोई हल संभव नहीं, ऐसे समीकरण को हम कहते हैं असंगत समीकरणों की प्रणाली। अब हम x तथा y दोनों के मानों में अंशों को देखते हैं। यदि x के मान का अंश देखें, यानी b दो सी एक घटा बी एक सी दो, यदि यह भी शून्य हो जाए, यानी हर भी शून्य है और अंश भी शून्य, अर्थात बी दो सी एक बी एक सी दो के बराबर हो जाए, अर्थात बी एक बटा बी दो, बी एक बटा बी दो, सी एक बटा सी दो के बराबर हो जाए तो समता बनती है शून्य बटा शून्य, अर्थात हम कहते हैं समीकरणों के निकाय के अनंत हल हैं।
समझ आ गया। इतनी आसान जांच। बस ए एक बटा ए दो, बी एक बटा बी दो तथा सी एक बटा सी दो के मान देखकर ही बता सकते हैं कि समीकरणों के निकाय का कैसा हल होगा।
बिल्कुल ठीक, इस तरह से हम जांच विधि द्वारा बता सकते हैं कि समीकरणों के निकाय का कैसा हल होगा और इसमें पहले चरण में समीकरणों को सरल तथा मानक रूप में लिखकर A1, B1, C1, A2, B2 तथा C2 के मान देखते हैं। दूसरे चरण में A1 बटा A2, B1 बटा B2 तथा C1 बटा C2 के मान ज्ञात करते हैं। यदि A1 बटा A2 B1 बटा B2 के बराबर नहीं है तो हम कहते हैं कि समीकरणों के निकाय का एक ही हल है, अर्थात समीकरणों का निकाय संगत समीकरणों की प्रणाली है। यदि A1 बटा A2 B1 बटा B2 के बराबर है परंतु C1 बटा C2 के बराबर नहीं है तो हम कहते हैं समीकरणों के निकाय का कोई हल संभव नहीं, अर्थात समीकरणों का निकाय है असंगत समीकरणों की प्रणाली। यदि A1 बटा A2, B1 बटा B2 एवं C1 बटा C2 तीनों ही एक दूसरे के बराबर हैं तो हम कहते हैं कि समीकरणों के निकाय के अनंत हल हैं, यानी समीकरणों का निकाय संगत या आश्रित समीकरणों की प्रणाली है। आइए हम कुछ उदाहरण लेकर समझें कि जांच विधि द्वारा हम किस तरह से बता सकते हैं कि समीकरणों के निकाय का कोई हल संभव है या नहीं है। समीकरणों का निकाय है 2x जमा तीन वाई बराबर आठ एवं तीन एक्स जमा चार दशमलव पाँच वाई बराबर बारह। इसमें ए एक दो है, बी एक तीन है और सी एक आठ है।
बी एक तीन एवं सी एक आठ। इसी तरह से ए दो तीन इस समीकरण से हम ले रहे हैं, बी दो चार दशमलव पाँच एवं सी दो बारह। इस तरह से ए एक बटा ए दो बना दो बटा तीन, बी एक बटा बी दो बना तीन बटा चार दशमलव पाँच अर्थात तीन बटा नौ बटा दो अर्थात दो बटा तीन और इसमें सी एक बटा सी दो आठ बटा बारह अर्थात यह भी दो बटा तीन। इस तरह से इस समीकरण में हमें प्राप्त हुआ ए एक बटा ए दो बराबर बी एक बटा बी दो बराबर सी एक बटा सी दो। क्या आप बता सकते हैं कि ऐसे समीकरणों की प्रणाली किस तरह की होगी? इसके किस तरह के हल होंगे? जी हाँ, यह समीकरणों की प्रणाली संगत समीकरणों की प्रणाली है और इसमें असंख्य हल होंगे।
इसके अर्थ हुए कि आपके समीकरणों के निकाय के असंख्य हल हैं। आप उन्हें ज्ञात करते रहें, परंतु मेरे इन समीकरणों के निकाय का कोई हल नहीं। मेरी तो समीकरणों को हल करने की मेहनत भी बच गई।
आइए हम आपका समीकरण भी देख लेते हैं। आपका समीकरणों का निकाय है तीन एक्स घटा दो वाई जमा छः बराबर शून्य एवं छः एक्स घटा चार वाई जमा दस बराबर शून्य। इसे हम सूत्र उपयोग किए जाने के रूप में लिख सकते हैं। तीन एक्स घटा दो वाई बराबर ये दूसरे पक्ष में जाकर के घटा छः और दूसरा समीकरण बना छः एक्स घटा चार वाई बराबर घटा दस।
अब इस समीकरणों की प्रणाली में ए एक बटा ए दो है तीन बटा छः यानी एक बटा दो। इसी तरह से बी एक बटा बी दो है घटा दो बटा घटा चार, अर्थात एक बटा दो, एवं सी एक बटा सी दो है घटा छः बटा घटा दस, अर्थात यह बना तीन बटा पाँच, अर्थात यहाँ प्राप्त हुआ हमें ए एक बटा ए दो बी एक बटा बी दो के बराबर तो है, परंतु यह सी एक बटा सी दो के बराबर नहीं है। बिल्कुल ठीक, आपने बिल्कुल ठीक देखा कि ऐसे समीकरणों की प्रणाली असंगत समीकरणों की प्रणाली है, यानी यहाँ कोई हल संभव नहीं।
यानी समझदारी तो अब इसमें ही होगी कि समीकरणों के किसी निकाय को हल करने से पहले जाँच कर ली जाए कि उसका हल किस प्रकार का है और यदि हल संभव हो तभी उपयुक्त विधि चुनकर हल ज्ञात करें।
बिल्कुल ठीक। आइए हम एक और उदाहरण लेते हैं। समीकरणों की यह प्रणाली है ए एक्स जमा बी वाई बराबर पी तथा ए एक्स घटा सी वाई बराबर क्यू। अब इस निकाय में ए एक बटा ए दो बना ए बटा ए अर्थात एक, बी एक बटा बी दो बना बी बटा घटा सी अर्थात घटा बी बटा सी। इस तरह से हम देखते हैं इस समीकरणों के निकाय में ए एक बटा ए दो बी एक बटा बी दो के बराबर नहीं है, अर्थात समीकरणों के इस निकाय का एक ही हल है।
आपने C1 बटा सी दो का मान तो ज्ञात ही नहीं किया।
हाँ, यदि a एक बटा ए दो बी एक बटा बी दो के बराबर नहीं है तो हमें सी एक बटा सी दो का मान ज्ञात करने की ज़रूरत नहीं। हम सीधे ही कह सकते हैं कि समीकरणों के निकाय का एक ही हल होगा। आइए अब हम समीकरणों के इस निकाय का हल निकालते हैं। इसका हल हम किसी भी विधि से निकाल सकते हैं, पर हम अभी x तथा y के दिए हुए सूत्रों से ही निकालेंगे। X का मान है b2 c1 घटा b1 c2 बटा a1 b2 घटा a2 b1 एवं y का मान है a1 c2 घटा a2 c1 बटा a1 b2 घटा a2 b1।
मुझे तो ये सूत्र याद करने में बड़ी कठिनाई हो रही है, फिर प्रयोग कैसे करूँ?
इस सूत्र को याद करने की भी एक विधि है। इसे हम ऐसे भी लिख सकते हैं, x का मान बराबर घटा एक बी एक सी दो घटा बी दो सी एक बटा ए एक बी दो घटा ए दो बी एक, यानी इन दोनों में से हमने घटा एक बाहर ले लिया। इस तरह से हमारा बन गया ये जमा बी एक सी दो और ये घटा बी दो सी एक। इसी तरह से y का मान भी हम लिख सकते हैं घटा एक, इन दोनों में से हमने घटा एक बाहर गुणांक निकाल लिया तो ये बन गया जमा ए दो सी एक और ये है घटा ए एक सी दो बटा ए एक बी दो घटा ए दो बी एक, यानी हर दोनों में एक जैसा ही रहा। अब इन दोनों को मिला करके हम ऐसे भी लिख सकते हैं, x बटा बी एक सी दो घटा बी दो सी एक बराबर y बटा ए दो सी एक घटा ए एक सी दो बराबर घटा एक बटा ए एक बी दो घटा ए दो बी एक।
अब इसे याद रखने की एक आसान सी विधि है। हम x, y के गुणांक इस तरह से लिख लेते हैं। X के गुणांक a1, a2, y के गुणांक b1, b2 एवं c1, c2 और फिर से x के गुणांक a1, a2 और लिखने की इस तरह से विधि है। पहले हम x अंश में लिख करके इस स्तंभ को दबा लेते हैं और अगले दो स्तंभों का वज्र गुणन करते हैं। हमें प्राप्त होता है x बटा बी एक सी दो घटा बी दो सी एक बराबर। फिर से अब हम y को अंश में लिख करके हर में लिखेंगे। Y के गुणांक दबा लिए। अब हम अगले दो स्तंभों का वज्र गुणन करेंगे। हमें प्राप्त होगा ए दो सी एक, ए दो सी एक घटा ए एक सी दो बराबर अंश में घटा एक बटा, अब हम इसे दबा करके पहले दो स्तंभों का वज्र गुणन करेंगे, हमें प्राप्त होगा ए एक बी दो, ए एक बी दो घटा ए दो बी एक। X तथा y के मान को ज्ञात करने की इस विधि को हम कहते हैं वज्र गुणन विधि।
हाँ, इस रूप में तो ये सूत्र प्रयोग करना आसान है।
आइए अब हम दिए गए निकाय का हल भी इस विधि से निकालते हैं। समीकरणों का निकाय था हमारा ax जमा by बराबर p तथा ax घटा cy बराबर q। पहले हम इसके गुणांक ऐसे लिख लेते हैं। A A यानी x के गुणांक ऊपर नीचे लिखेंगे, फिर y के गुणांक b घटा c और फिर p तथा q। अब हम पहले अंश में लिखेंगे x बटा हर बनेगा, x के गुणांक दबा लेते हैं और अगले दो स्तंभों का वज्र गुणन करते हैं, ये बनेगा BQ घटा घटा CP यानी x बटा BQ घटा घटा CP बराबर, अब y को अंश में रखते हुए y के गुणांक दबा लेते हैं और फिर से वज्र गुणन करते हैं तो हमें मिलता है AP घटा AQ बराबर घटा एक अंश में रखते हुए अब हम इसे दबा करके पहले दो स्तंभों का वज्र गुणन करते हैं। हमें प्राप्त होता है घटा AC घटा AB घटा AC घटा AB। इसे सरल करते हैं हम, हमें प्राप्त होता है x बटा BQ जमा CP बराबर y बटा AP घटा AQ बराबर एक बटा AC जमा AB। अब यहाँ से हम x तथा y का मान ज्ञात कर सकते हैं। X का मान बना BQ जमा CP बटा AC जमा AB तथा y का मान बना, ये अंश में चला जाएगा यहाँ, AP घटा AQ बटा AC जमा AB।
वज्र गुणन विधि है तो अच्छी, परंतु थोड़े अभ्यास की आवश्यकता है।
हाँ, परंतु अगर हम अभ्यास ठीक से करें तो वज्र विधि द्वारा हम सीधे-सीधे ही किसी भी समीकरणों के निकाय का हल निकाल सकते हैं। तो आज हमने देखा इस पाठ में कि दो चरों वाले समीकरणों के निकाय के संगत या असंगत होने के क्या शर्तें हैं या वज्र गुणन की विधि के क्या नियम हैं। इस विधि का एक और भी उपयोग है, आइए इसे उदाहरण से समझें। सवाल है, k के किस मान के लिए समीकरणों के निकाय kx जमा दो वाई बराबर पाँच तथा तीन एक्स जमा y बराबर दो का एक ही हल होगा। अब समीकरणों के निकाय का एक ही हल होने के क्या शर्त है? ए एक बटा ए दो बी एक बटा बी दो के बराबर ना हो। अब समीकरण जो हमें दिया गया है उसमें ए एक का मान है के, बी एक का मान है दो, ए दो का मान है तीन तथा बी दो का मान है एक, यानी ए एक बटा ए दो बना के बटा तीन तथा बी एक बटा बी दो बना दो बटा एक। अब शर्त अगर हम इसमें लगाएँ कि समीकरण का एक ही हल होगा तो हमें मिलना चाहिए k बटा तीन दो बटा एक के बराबर ना हो, अर्थात k छः के बराबर नहीं हो। अर्थात समीकरणों के इस निकाय का एक ही हल होगा यदि k का मान छः के अलावा अन्य कोई भी संख्या हो।
ऐसे प्रश्नों को हल करने के लिए तो ये शर्तें याद रखना बहुत आवश्यक है।
जी हाँ, आइए हम एक बार फिर से देखें कि आज के पाठ में हमने क्या सीखा। दो चरों वाले समीकरणों के निकाय के संगत या संगत होने के क्या शर्तें हैं और उन्हें जाँच विधि द्वारा हम कैसे निकाल सकते हैं। जाँच विधि द्वारा पहला चरण है समीकरणों को सरल तथा मानक रूप में लिखकर A1, B1, C1, A2, B2 तथा C2 के मान देखें। दूसरे चरण में A1 बटा A2, B1 बटा B2 तथा C1 बटा C2 के मान ज्ञात करें। यदि A1 बटा A2, B1 बटा B2 के बराबर नहीं है तो हम कहते हैं कि समीकरणों के निकाय का एक ही हल है और ऐसे समीकरणों का निकाय संगत समीकरणों की प्रणाली कहलाती है। यदि A1 बटा A2 B1 बटा B2 के बराबर है परंतु C1 बटा C2 के बराबर नहीं है तो हम कहते हैं कि ऐसे समीकरणों के निकाय का कोई हल नहीं, अर्थात ऐसे समीकरणों का निकाय असंगत समीकरणों की प्रणाली है। यदि A1 बटा A2, B1 बटा B2 तथा C1 बटा C2 तीनों एक दूसरे के बराबर हैं तो हम कहते हैं कि समीकरणों के निकाय के असंख्य हल हैं।
और ऐसे समीकरणों का निकाय संगत या आश्रित समीकरणों की प्रणाली कहलाती है। इसके अलावा वज्र गुणन विधि द्वारा हम x तथा y का मान निकाल सकते हैं। इसमें हम लिखते हैं x बटा बी एक सी दो घटा बी दो सी एक बराबर y बटा ए दो सी एक घटा ए एक सी दो बराबर घटा एक बटा ए एक बी दो घटा ए दो बी एक और इसी से हम x तथा y का मान ज्ञात करते हैं। अब आप पुस्तक में दिए गए सवालों का हल करिए। धन्यवाद।